साथियों इस बार जम्मू कश्मीर का चुनाव जम्मू कश्मीर का भाग्यत तै करने वाला है आजादी के बाद से ही हमारा प्यारा जम्मू कश्मीर विदेशी ताकतों के निशाने पर आ गया इसके बाद इस खुबसुरत राज्य को परिवार वादने खोखला करना शुरू कर दिया यहां जिन राजनितिक दलों पर आपने भरोसा किया उन्होंने आपके बच्चों की चिन्ता नहीं की उन्होंने राजनितिक दलों ने सीर पर सरफ अपने बच्चों को आगे बढ़ाया जम्मु कश्मीर के मेरे नवजवान आतंकबाद में पिस्ते रहें और परिवार वाद को आगे बढ़ाने वाली पार्टिया आपको गुम रहा करके मोज काट पी रही इन लोगों ने जम्मु कश्मीर में नए नेत्रुत्व को कहीं भी कभी भी उभरने ही नहीं दिया आप भी जानते हैं यहां पंचायत के चुनाव 2000 के बाद नहीं हुए थे यहां बीडीसी के चुनाव कभी भी नहीं हुए थे डीडीसी के चुनाव भी कभी नहीं हुए थे दसकों तक यहां परिवार वाद ने यहां के बच्चों को यहां के होनहार नवजवानों को आगे नहीं आने दिया और इसलिए ही 2014 में सरकार में आने के बाद मैंने जम्मू कश्मीर में नव जवानों की नई लीडर्शिप को आगे लाने का प्रयास किया है फिर 2018 में यहां पंचायत के चुनाव कराए गए 2019 में BDC के चुनाव हुए और 2020 में पहली बार DDC के चुनाव कराए गए और यह चुनाव क्यों कराए गए ताकि जम्मू कश्मीर में डेमोकरसी ग्रास रूट तक पहुँचे यहां के मेरे युवा जमूरियत की कमाल संभालने के लिए आगे आए यही मेरी कोशिस थी यहां परिवारबादी राजनीती करने वाले नहीं चाहते थे कि यहां का नौजवान राजनीती में आगे आए हमने इन परिवारबाद्यों के इरादों को चुनोती दी और नतीजा क्या हुआ लोकल बोड़ी के इलेक्शन के बाद जम्मू कश्मीर में तीस पैटिस हजार नए नौजवान राजनीती में आए जम्मू कश्मीर की कमान समाडी बीते सालों में जम्मू कश्मीर में विकास का नया दौर आया है तो इसका क्रेडिट इनी नव जवानों का है मैं आज जम्मू कश्मीर की विवा को चाहे वो बेटी हो बेटा हो उनके जोश उनके जज़बे को सल्यूट करता हूँ साथियों जम्मू कश्मीर का इस बार का विदान समाड चुनाओ तीन खांदानों और जम्मू कश्मीर के नव जवानों के बीच में है एक तरफ तीन खांदान है और दूसरी तरफ सपने लेकर के निकल पड़े जम्मू कश्मीर के मेरी नव जवान बेटे बेटिया है ये तीन खांदान एक खांदान कॉंग्रेस का है एक खांदान नेशनल कंफरेस का है एक खांदान पीडीपी का है जम्मू कश्मीर में इन तीन खांदानों ने मिलकर आप लोगों के साथ जो किया है वो किसी पाप से कम नहीं है ये तीनों खांदान जम्मू किश्मीर को दसकों दसक तक बरबादी देने के जिम्मेदार है इन तीन खांदानों ने यहाँ करप्शन को बढ़ावा दिया इन तीन खांदानों ने यहाँ जमीन कब्जा करने वाले गिरोहों को बढ़ावा दिया छोटी छोटी सुविधाओं के लिए आप लोगों को तरसाया गया तड़पाया गया सरकारी नोक्रियों में सिरफ उनी लोगों को भर्ती किया गया जो यो इन तीन खांदानों के खास थे इन तीन खांदानों ने ही यहाँ अलगाव और आतंक के लिए जरूरी जमीन तयार की और इसका फाइदा किसे ने उठाया देश के दुश्मनों ने यह लोग आतंक बात को इसलिए पाल पोस रहे थे ताकि इनकी अर्बों खर्बों की दुकान चलती रहे इनके गुनाहों की बज़र से हमारे हजारों बच्चों की यहाँ जान चली गई यह चंद्रभागा गाटी यह सालों साल चले आतंके खुन खराबे के उद्दौर की गवार ही है आप याद करिये वो समय जब दिन ढ़ते ही यहाँ अगोशित कर्फ्यू लग जाता था सारी दुकानदारी ठप सारा कामकाज ठप हालत यह थी कि तब कॉंग्रेस सरकार के केंद्र सरकार के ग्रह मंत्री तक लाल चोग जाने से डरते थे साथियो जम्मू कश्मीर में आतंकवाद अब अपनी अंतीम सांसे गिन रहा है पितले दद साल में जम्मू कश्मीर में जो बडलाव आया है वो किसी सपने से कम नहीं है जो पत्थर पहले पुलीस और पोज पर फैंक डिक लिए उनते थे उन पत्थरों से नया जम्मू कश्मीर बन रहा है और ये सब कोच किसने किया है किसने किया है किसने किया है ये मोदी ने नहीं किया ये जम्मू कश्मीर के डोडा के आप लोगों ने किया है आपके इसी विस्वास को आगे बढ़ाते हुए जम्मू कश्मीर भाजपा ने आपके लिए एक से बढ़कर एक संकल्प लिए है आज ही हमने लिकागा टपलो जी को याद किया है उन्हें इस रद्धानली दिये है तीन दसक से जादा हो गए इसी दिन हमारे टपलो जी को आपको जवाज़ों ने शहीं दिया है उनकी हत्या के बाद कश्मीरी पंडितों के साथ अत्याचार का एक अंतहीन सिल्षिला चला की भाज़पा है जिसने कश्मीरी पंडितों के आवाज उठाई उनकी हित में काम के आँ मैं जम्मू कश्मीर भाज़पा को बदाई दूँगा उन्होंने कश्मीरी हिंदों की वापसी और पुनर्वाद के लिए इकालाज तप्रू स्कीम बनाने का एलान किया है इसे कश्मीरी हिंदों को उनका हक दिलाने में तेजी आए आज पाने आतंगबाद के सभी पिडितों को नियाय दिलाने के लिए वाइट पेपर लाने का भी फैसला लिया है और साथियों आज पाने सिर्प कहती है यहां मंच पर हमारी बेटी शगून बैठी है इनके पीता और चाचा दोनों को आतंगबादियों ने मार ला ला था अब भाजपा ने आतंगबाद पिडित इस बिडिया को टिकड दिया है बेटी शगून सिर्फ केंडिडेट है इसा नहीं यह आतंग को खत्म करने के भाजपा के मजबूत इरादों की जीती जागती तस्वीर है साथियों जिनराजरितिक दलों ने बरसों तक जम्मु किश्मीर पर राज किया उन्हों ने आपके बच्चों के भविश पर कभी धान नहीं दिया आप याद किजिए यहाँ पहले एक एक स्कूल खोलने के लिए आपको कितना संगर्श करना पड़ता था आपको एक स्कूल एक कोलेज खलवाने के लिए भी आंदोलन करना होता था एक छोटी सी सडक बनवानी हो पानी की टंकी बनवानी हो आपको आंदोलन किये बिना पुलीस की लाठी खाये बिना कोई सुनने को तयार नहीं था कई कई साल लग जाते थे लेकिन कुछ नहीं होता था Medical College, Engineering College ये सब खुलना तो यहां किसी बड़े सपने से कम नहीं था आज जब आप यहां से घर जाईएगा तो इत्मिनाम से जरूर सोचिएगा कि क्यों आपके बच्चों को इन सबसे महरूम रखा गया जिने आप अपना समझते रहें उन्होंने आपको कभी अपना माना ही नहीं है आप तो उनके लिए सत्ता तक कहुँचने की सीड़ी मात्र थे साथियों ये मोदी है जो आपके बच्चों की चिंता करता है आपके भविश्य की चिंता करता है मैं चाहता हूँ कि जम्मू कश्वीर के हर बच्चे को अच्छी पढ़ाई मिले मैं चाहता हूँ यहां का हर बच्चा खुब आगे बढ़े इसलिए बीते चार पांच साल में ही भाजपास सरकार ने यहां अने को नए स्कूल खोले हैं बहुत सारे कॉलेज बनवाए हैं आप भी देखिए दोड़ा के मेडिकल कॉलेज की डिमान कब से थी वो अब जाकर के पूरी हुई है एक समय था जब यहां के नवजवान अच्छी पढ़ाई के लिए देश के दूसरे राज़े में जाने के लिए मजबूर थे आज मेडिकल कॉलेज हो एमस हो आयाइटी हो जम्मु कश्मीर में सीटे कई गुणा बढ़ाई गई है अब जम्मु कश्मीर हमारी भाज़पा जम्मु कश्मीर एकाई ने पंडित प्रेमनात डोगरा रोजगार योजना का एलान किया है इसके तहट यहां रोज़गार के लाखों नए आउसर बनेंगे राज में भाज़पा सरकार बनी तेहां कॉलेज जाने वाली वाओं को ट्रेवलिंग एलाउंस भी दिया जाएगा आथियों भाज़पा एक ऐसा जम्मु कश्मीर बनाने जा रही है जो जम्मु कश्मीर टेरर फ्री होगा और टूरिस्ट के लिए स्वर्ग होगा मुझे पुराने दिन याद आते हैं यहां के लोग खास तौर पर बदरवा के साथी बेरी काफी उनसे मुलाकाते होती रहती थे तो बड़े गर्व से कहते थे किसी समय कि मोदी जी यहां फलारा फिल्म की शुटिंग होती थी मोदी जी वहां फास फिल्म की शुटिंग शिन शुटू हुआ था लेकिन आतंगबाद बढ़ने के बाद यहां फिल्म वालों का आना बंद हो गया पिछले दस वर्षों की मेहनत के बाद अब यह हालत भी बदलते नजर आ रहे हैं यहां देश ही नहीं दुनिया भर से फिल्म वाले शुटिंग करने आएं हम ऐसी व्यवस्ता बना रहे हैं इसके लिए नई फिल्म पॉलिसी भी बनाई गई है मेरा जम्मू कश्मीर अब फिर फिल्मों में चाहेगा दुनिया में चाहेगा मुझे खुशी है कि अब यहां होटल रिस्तरा धाबे सभी गुलजार रहने लगे हैं लाखो लाख तुरिस्त हर साल आ रहे हैं मुझे लोग बताते हैं यहां बद्रवा में बड़े बड़े होटल बनने लगे हैं मेरे भाई और बहनों यहां तुरिजम का और विस्तार हो आप लोगों के लिए आना जाना भी और आसान हो इसके लिए केंद्र की भाजपा सरकार यहां कनेक्टिविटी को भी मजबूत कर रही है चेनानी नाशरी टनेल हो बनिहाल काजी गुन टनेल हो नए पूल नए फ्लाइ ओवर इस खेत्र की पहचान बन रहे हैं आप याद करिए पहले जम्मू से रामबन और बनिहाल जाने में 6-6 आठार गंटे लग जाते थे अब लोग बताते हैं कि जम्मू से बनिहाल 3 गंटे में और जम्मू से स्रीनगर 5-6 गंटे में पहुँच जाते हम जम्मू कश्मीर के अंच्विये हिस्सों को भी रेल से जोट रहें जिला रामबन डोडा कितवाट और कश्मीर गाटी के लोग भी सीधे दिल्ली तक रेल से पहुँच सके हम आपका ये सपना पूरा करके रहेंगे बहुत जल्द ही दिल्ली से रामबन होते हुए ट्रेन स्रीनगर तक जाने वाली है रेलिवे लाइन का काम पूरा हो गया है स्टेशन बन कर तयार है और ट्रायल भी शुरू हो गया है बहुत जल्द ही ये हिस्सा भी रेलिवे द्वारा पूरे देश से जुड़ जाएगा साथियों यहां गडिप से गडिप परिवार को बहतर सिक्षा मिले बहतर इलाज मिले ये हमारा संकल्प है जम्मु कश्मीर देश का वो राज्य है जहां हर परिवार को पाँच लाख रुपे तक का मुप्त इलाज मिलता है अब जम्मु कश्मीर भाजपा ने हर गडिप परिवार को साथ लाख रुपे तक मुप्त इलाज देने का एलान किया है साथियों महिलाओं के जीवन से परेशानी कम से कम हो ये भी भाजपा की प्रात्विक्ता है बीते वर्षों में जम्मु कश्मिर के दूर सुदूर के गावों तक भी नल से जल पहुँचा है बिजली पहुँची है मोबाइल के टावर पहुँचे है इससे भी माताओ बहनों का जीवन आसान हुआ है जम्मु कश्मिर भाजपा ने परिवार की सबसे बड़ी महिला उसके खाते में हर साल अठारा हजार रुपिय जमा करने की भी गोछणा की है ये पैसा हर परिवार को अपनी आबद्री बढ़ाने के लिए नए साधन नए समाधान देगा साथियों यहाँ इक्षेत्र को परपल रिवालुशन यानि बैंगनी करांती के लिए जाना जाता है लेवेंडर की खेती ने यहाँ छोटे किसानों का जीवन बदल दिया भाजपा सरकार छोटे किसानों के हीतों के साथ खड़ी है अभी तक जम्मु कश्मीर के किसानों को पी-एम सम्मान निदी के छे हजार रुपया मिलते रहें अब यहाँ भाजपा की टीम ने इसको दस अजार रुपये करने का एलान किया है साथियों जम्मु कश्मीर में रहने वाला कोई भी व्यक्ती चाए वो किसी भी मजहम का हो किसी भी आद्स्ता से जुड़ा हो किसी भी वर्ग का हो भाजपा की प्रात्विक्ता है आपके हर अधिकार की रक्षा की गारंटी मोदी ने दी है जम्मु कश्मीर को पूर्ण राज़ का दर्जा देने का काम भी भाजपा सरकार ही करेगी लेकिन आपको ऐसे लोगों से सावदान रहना है जो अपने स्वार्थ के लिए आपका अधिकार छिनते रहे है आपने देखा है आज कल ये लोग सम्विधान को अपनी जेब में रखते हैं सम्विधान की किताब कोई सम्मान नहीं जेब में रखतो और ये दिखावा क्यों कर रहे हैं अपने काले कारणामों को छिपाने के लिए कर रहे हैं हकीकत क्या है ये जम्मू कश्वीर का बच्चा बच्चा जानता है इन लोगों ने बाबा सहाब के बनाए सम्विधान की आत्मा को नोच दिया था वरना क्या कारण था कि हमारे जम्मू कश्वीर में दो सम्विधान चलते थे क्यों जम्मू कश्वीर के लोगों को वो हक नहीं मिलता था जो बाकी देश में मिलता था यहां मारे पहाड़ी भाई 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 मैं देख रहा हूँ यहां यह क्या कारण है कि इतने साल तक उनको आरशन नहीं मिला जम्मू कश्वीर में यह S.C.S.T.O.V.C. का नाम तक नहीं लेते थे इतनी पीडिया गुजरने के बाद उनको भाजपा ने आकरके भाजपा सरकार ने आरशन दिया आज ऐसे अनेक साथी है जिनको पहली बार वोट डालने का हक मिला है भारक का समिधान हर किसी को वोट का अधिकार देता है ये समिधान को जेब में लेकर गए गुमने वालों ने 75 साल तक आप मैंसे कुछ लोगों को वोट देने का अधिकार जीन लिया था साथ को मैं जम्मू कश्बीर की सभी माता हो बेहनों से भी कहूंगा इन्होंने इतने दसफ़क तक आपको भी दोखा ही दिया है इन्होंने ऐसे कानून मनाए कि आपको अपनी ही जमीन पर बेगाना कर दिया गया मैं सभी मुस्लिम बेहनों बेटियों को भी एक बात या देलाना चाहता हूँ जब हमने तीन तलाग को खत्प करने का कानून मनाया तो कॉंग्रेस, नेशनल कॉंफरेंस और पीड़ेपी ने ही इसका विरोध किया था यह आपके हिमायती नहीं है यह सिर्फ अपने खांदान का हीच सोचते है शाथियों आपके सामने कॉंग्रेस और नेशनल कॉंफरेंस की गोश्राएं भी है और भाजपा का संकल्प पत्र भी है आपके लिए जानना जरूरी है कि ये लोग कह क्या रहे हैं और उसका नतीजा क्या होगा नेशनल कॉंफरेंस पीडीपी और कॉंग्रेस आर्टिकल 370 को वापस लाना चाहते हैं आपके लिए इसका मतलब क्या होगा इसका मतलब होगा ये तीन खांदान मिलकर पहड़ी समाज का आरक्षण फिर छिन लेंगे जम्मू कश्मीर में अनेक लोगों को वोटिंग का जो हक मिला है वो भी छिन लिया जाएगा 35A वापस आई तो माताओ बेहनों के हकों पर फिर वही पुरानी पाबंदी लग जाएगे आप याद रखिये इनके गोशना पत्र लागू हुए तो फिर स्कूल जलने लग जाएगे फिर बच्चों के हाथ में पत्थर होंगे फिर हड़ताले होगी कारोबार पत्ताले लगेंगे नव जवान बेरोजगार घुमेंगे क्या आप इनको वो खौफनाग दिन वापस लाने देंगे क्या वापस लाने देंगे क्या साथियों ये सम्विधान की बाते करते हैं और नफरत की दुकान पर महबत की दुकान का बौड लगा करके गुमते हैं मैंने आज अख़बारों में पढ़ा लोग तंत्र का एक महत्वपन पीलर होता है हमारा स्वतंत्र मिडिया आज एक ख़बर पड़ी अमेरिका गए हुए भारत के एक ख़बार के प्रतिनीदी को अमेरिका में जूश प्रकार उसके साथ जुल्म किया गया उसने अपनी पूरी कहानी पब्लिक के सामने रख दी अमेरिका की धरती पर हिंदुस्तान के एक बेटे को वो भी एक पत्रकार को और वो भी भारतिय सम्विधान के रख्षा के लिए काम करने वाले पत्रकार को कमरे में बंद करकर के उनके साथ जो व्यवार हुआ है क्या ये लोग कंत्र को सम्विधान की बर्यादाओं को उजाकर करने वाले विशे हैं क्या अमेरिका की धरती पर भारत के पत्रकार की पिटाई करके क्या भारत की प्रतिष्टा बढ़ा रहे हो आपके मुँ में सम्विधान शब्द शोपा नहीं देता है भाई यो भेनों आपको कॉंग्रेस के जूठे वाइदों से बहुत सावदान रहना है कॉंग्रेस क्या करती है कैसी सरकार चलाती है इसका उदारान आप पडोस में देख रहे हैं पडोस में हिमाचल में सरकार बनाने के लिए वोट पाने के लिए इन्होंने ऐसे ऐसे वादे करके सरकार बना दी कि पूरे राज्य को बरबाद कर दिया आज वहाँ छोटा सा राज्य हर कोई सड़क पर है वहाँ रोड, पानी, बिजली सब काम ठप पड़े है कर्मचारियों को सेलरी नहीं मिल रही है मंगई चरम पर है नवजमानों की भरतिया बंद है मैं आप से कह रहा हूँ कि कॉंग्रेट भारत की सबसे बेइमान और दोखे बाज़ पार्टी है और कॉंग्रेट का सही खांदान भारत का सबसे प्रस्ट परिवार है आपको इन से सावधान रहना है यह ऐसे लोग है जो सरकारी तीजोरी के दमपर चुनाव जीतने के लिए बेइमानी के हतकंडे अपनाते हैं यह लोग जनता को मुसिबत बडालते हैं यह अपनी नीतियों के दमपर चुनाव मैं नहीं जाते जब मैं देश को सतर कर रहा था इनके खतरनाक इदार्दों से सावधान करा रहा था तब यह सारे लोग मिलकर मेरा मखौल उडाते थे मुझे गालिया देते थे और आइक पुरा देश देख रहा है कांग्रेस सासित राज्यों में इतने कम सबैवें कितनी बड़ी बड़ी मुसिबतیں खड़ी हो गई है और उनके पापों के कांख़डी हुई है साथ यों कांग्रेस की सोच क्या है उनकी नियत क्या है कि उनके अधिश्ट की बातों से भी साफ हो जाता है वो यहां आकर क्या बाते करते है मैं यहां आकर क्या कह रहा हूँ कि हम यहां यह काम करेंगे वो काम करेंगे यहां क्या लोगों कि भलाई की यह करता हूं कि नहीं करता हूं उन्होंने क्या कहा उनका हंकार देखिए अगर हमें 20 सिटे जाधा आती तो ये मोदी समेथ BGP के समनेता जेल में होते हैं क्या आप लोगों को जेल में भेजने के लिए सरकार बनाना चाहते हो कि जनता जरारण का भला करने के लिए सरकार बनाना चाहते हो क्या यही एक एजंडा है क्या आपका 2014, 2019, 2024 60 साल के बाद तीन बार देश की जंता ने में सेवा करने का बोका दिया लेकिन हम सरकार लोगों को जेल में डालने के लिए नहीं चलाते है हम सरकार देश में प्रिस्पाचार को नश्ट करने के लिए चलाते है हम सरकार देश के सामाने मानवी की बलाई के लिए चलाते है साथियो जब कोई positive सोची नहो तो फिर उनके लिए जेल में बन करने के सिवाए को रेजंडा नहीं होता है वो जम्मू कश्मीर की भलाई के लिए दो बात बता के जाते हैं लेकिन वोनों ने तो जेल भेजने की बाते करके गए है साथियों ये नफरत दिखानें से ज़्यादा और कुछ सोथ नहीं सकते इनकी नफरत का सिकार जम्मू भी रहा है कॉंग्रेस और निस्नल कॉंफरंस हमेशा जम्मू के साथ बेदबाव किया है डोडा के साथ बेदबाव किया है पूरे छेत्र के साथ बेदबाव किया है इन लोगों ने महराजा हरी सी और दूसरे राजाओं के लेकर कैसी कैसी टिपनिया की है वो भी आपने सुनी है ये सिर्फ महराजा का नहीं सभी डोगरों का अपमान है और मैं जानता हूँ जमू कश्मीर के लोग ये अपमान कभी नहीं सहेंगे सात्यों भाजपा का संकल्प और आपका सात ही शांती, सुरक्षीत और सम्रद जमू कश्मीर बनाएगा इसलिए अठारा सितंबर को भाजपा के सभी उमिद्वारों को यहां मंच पर बैटे हुए मेरे उमिद्वारों ते चैता हूँ सब आगे आजाएं आगे खड़े हो जाएं जो वही आखड़े हो जाएं इन सम मेरे साथियों को जिता करके बारी मौमत से जिता करके सब के सब को विदान समा में बेजना है हम और आप मिल करके एक सुरक्षित और सम्रुद्द जम्मो कश्मीर का निर्मान करेंगे और ये मोदी की गारंटी है साथियों इस बार जम्मो कश्मीर का चुनाव जम्मो कश्मीर का भाग्यत तै करने वाला है आजादी के बाद से ही हमारा प्यारा जम्मो कश्मीर विदेशी ताकतों के निशाने पर आ गया इसके बाद इस खुपसुरत राज्य को परिवार वाद ने खोखला करना शुरू कर दिया यहाँ जिन राजनितिक दलों पर आपने भरोसा किया उन्होंने आपके बच्चों की चिंता नहीं की उन्होंने राजनितिक दलों ने सीर पर सरफ अपने बच्चों को आगे बढ़ाया जम्मु कश्मीर के मेरे नौजवान आतंक बाद में पिस्ते रहें और परिवार वाद को आगे बढ़ाने वाली पार्टिया आपको गुम रहा करके मोज काट पी रही इन लोगों ने जम्मु कश्मीर में नए नेत्रुत्व को कही भी कभी भी उभरने ही नहीं दिया आप भी जानते हैं यहाँ पंचायत के चुनाव 2000 के बाद नहीं हुए थे यहाँ बीडी सि के चुनाव कभी भी नहीं हुए थे डीडी सि के चुनाव भी कभी नहीं हुए थे दसकों तक यहाँ परिवारबाद ने यहाँ के बच्चों को यहाँ के होनहार नवजवानों को आगे नहीं आने दिया और इसलिए ही 2014 में सरकार में आने के बाद मैंने जम्मू कश्मीर में नव जवानों की नई लीडर्शिप को आगे लाने का प्रयास किया है फिर 2018 में यहाँ पंचायत के चुनाव कराए गए 2019 में BDC के चुनाव हुए और 2020 में पहली बार DDC के चुनाव कराए गए और यह चुनाव क्यों कराए गए ताकि जम्मू कश्मीर में डेमोकरसी ग्रास रूट तक पहुँचे यहाँ के मेरे युवार जमूरियत की कमाल संभालने के लिए आगे आए यही मेरी कोछिस थी यहाँ परिवारबादी राजनीती करने वाले नहीं चाहते थे कि यहाँ का नौजवान राजनीती में आगे आए हमने इन परिवारबाद्यों के इरादों को चुनोती दी और नतीजा क्या हुआ लोकल बोड़ी के इलेक्शन के बाद जम्मू कश्मीर में तीस पैंतिस हजार नए नौजवान राजनीती में आए जम्मू कश्मीर की कमान समाडी बीते सालों में जम्मू कश्मीर में विकास का नया दौर आया है तो इसका क्रेडिट इनी नव जवानों का है मैं आज जम्मू कश्मीर की विवा को चाहे वो बेटी हो बेटा हो उनके जोश उनके जज़बे को सेल्यूट करता हूँ साथियों जम्मू कश्मीर का इस बार का विदान समा चुनाओ तीन खांदानों और जम्मू कश्मीर के नव जवानों के बीच में है एक तरफ तीन खांदान है और दूसरी तरफ सपने लेकर के निकल पड़े जम्मू कश्मीर के मेरी नव जवान बेटे बेटिया है ये तीन खांदान एक खांदान कॉंग्रेस का है एक खांदान नेशनल कंफरेस्स का है एक खांदान पीडीपी का है जम्मू कश्मीर में इन तीन खांदानों ने मिल कर आप लोगों के साथ जो किया है वो किसी पाप से कम नहीं है ये तीनों खांदान जम्मू कश्मीर को दसकों दसक तक बरबादी देने के जिम्मेदार है इन तीन खांदानों ने यहाँ करप्शन को बढ़ावा दिया इन तीन खांदानों ने यहाँ जमीन कबजा करने वाले गिरोहों को बढ़ावा दिया छोटी छोटी सुविधाओं के लिए आप लोगों को तरसाया गया तड़पाया गया सरकारी नोकरियों में सिरफ उनी लोगों को भरती किया गया जो यो इन तीन खांदानों के खास थे इन तीन खांदानों ने ही यहाँ अलगाव और आतंग के लिए जरूरी जमीन तयार की और इसका फाइदा किसे ने उठाया देश के दुश्मनों ने यह लोग आतंगवाद को इसलिए पाल पोस रहे थे ताकि इनकी अर्बों खर्बों की दुकान चलती रहे इनके गुनाहों की बज़़ से हमारे हजारों बच्चों की यहाँ जान चली गई यह चंद्रभागा गाटी यह सालों साल चले आतंग के खुन खराबे के उस दौर की गबा रही है आप याद करिये वो समय जब दिन धंगते ही यहाँ अगोशित कर्फ्यू लग जाता था सारी दुकांदारी ठप सारा कामकाज ठप हालत यह थी कि तब कॉंग्रेस सरकार के केंद्र सरकार के ग्रह मंत्री तक लाल चोग जाने से डरते थे साथियों जम्मु कश्मीर में आतंकवाद अब अपनी अंतीम सांसे गिन रहा है पिदले दस साल में जम्मु कश्मीर में जो बढ़लाव आया है वो किसी सपने से कम नहीं है जो पत्थर पहले पुलीस और फोच पर फैंकने के लिए उठते थे उन पत्थरों से नया जम्मु कश्मीर बन रहा है और ये सब कुछ किसने किया है किसने किया है किसने किया है ये मोदी ने नहीं किया ये जम्मु कश्मीर के डोडा के आप लोगों ने किया है आपके इसी विश्वास को आगे बढ़ाते हुए जम्मु कश्मीर भाजपा ने आपके लिए एक से बढ़कर एक संकल पलिये है साथियों आज ही हमने तीकागाज टपलू जी को याद किया है उन्हें इस तरफ धांजली दिये तीन दसक से जादा हो गए इसी दिन हमारे टपलू जी को आत्म के बादियों ने शहीद किया था उनकी हत्या के बाद कश्मीरी पंडितों के साथ अत्याचार का एक अंतहीन सिलसिला चला यह भाजपा है जिसने कश्मीरी पंडितों के आवाज उठाई उनके हित में काम किया मैं जम्मु कश्मीर भाजपा को बदाई दूँगा उन्होंने कश्मीरी हिंदों की वापसी और पुनरवाद के लिए टीकालाल तप्रू स्कीम बनाने का एलान किया है इसे कश्मीरी हिंदों को उनका हक दिलाने में तेजी आएगी भाजपा ने आतंकबाद के सभी पिडितों को नियाय दिलाने के लिए वाइड पेपर लाने का भी फैसला लिया है और साथियों भाजपा सिर्प कहती है ऐसा नहीं है करके दिखाती है यहां मंच पर हमारी बेटी शगून बैठी है इनके पीता और चाचा दोनों को आतंगवादियों ने मार ला ला था अब भाजपा ने आतंगवाद पीडीत इस बिडिया को टिकड दिया है बेटी शगून सिर्प कैंडिडेट है ऐसा नहीं यह आतंग को खत्म करने के भाजपा के मजबूत इरादों की जीती जागती तस्वीर है साथियों जिनराजरितिक दलों ने बरसों तक जम्मु किश्मीर पर राज किया उन्होंने आपके बच्चों के भविश पर कभी ध्यान नहीं दिया आप याद किजिए यहाँ पहले एक एक स्कूल खोलने के लिए आपको कितना संगर्ष करना पड़ता था आपको एक स्कूल एक कॉलेज खलवाने के लिए भी आंदोलन करना होता था एक छोटी सी सडक बनवानी हो पानी की टंकी बनवानी हो आपको आंदोलन किये बिना पुलीस की लाठी खाये बिना कोई सुनने को तयार नहीं था कई कई साल लग जाते थे लेकिन कुछ नहीं होता था Medical College, Engineering College ये सब खुलना तो यहां किसी बड़े सपने से कम नहीं था आज जब आप यहां से घर जाईएगा तो इत्मिनाम से जरूर सोचिएगा कि क्यों आपके बच्चों को इन सबसे महरूम रखा गया जिने आप अपना समचते रहें उन्होंने आपको कभी अपना माना ही नहीं है आपको उनके लिए सत्ता तक कहुँचने की सीड़ी मात्र थे साथियों यह मोदी है जो आपके बच्चों की चिंता करता है मैं चाहता हूँ कि जम्मू कश्मीर के हर बच्चे को अच्छी पढ़ाई मिले मैं चाहता हूँ यहां का हर बच्चा खुब आगे बढ़े इसलिए बीते चार-पांच सान में ही भाजपास सरकार ने यहां अनेकों नए स्कूल खोले हैं बहुत सारे कॉलेज बनवाए हैं आप भी देखिए दोड़ा के मेडिकल कॉलेज की डिमान कब से थी वो अब जाकर के पूरी हुई है एक समय था जब यहां के नवजवान अच्छी पढ़ाई के लिए देश के दूसरे राज़े में जाने के लिए मजबूर थे आज मेडिकल कॉलेज हो एम्स हो, आयाइटी हो जम्मु कश्मीर में सीटे कई गुणा बढ़ाई गई है अब जम्मु कश्मीर हमारे भाज़पा जम्मु कश्मीर एकाई ने पंडित प्रेमनात डोगरा रोज़गार योजना का एलान किया है इसके तहट यहां रोज़गार के लाखों नए अवसर बनेंगे राज में भाज़पा सरकार बनी तेहां कॉलेज जाने वाली वाओं को ट्रेवलिंग एलाउंस भी दिया जाएगा आथियों भाज़पा एक ऐसा जम्मु कश्मीर बनाने जा रही है जो जम्मु कश्मीर टेरर फ्री होगा और टूरिस्ट के लिए स्वर्ग होगा मुझे पुराने दिन याद आते हैं यहां के लोग खास तोर पर बदरवा के साथी बड़ी काभी उनसे मुलाकाते होती रहती थे वो बड़े गर्व से कहते थे किसी समय कि मोदी जी यहां फलारा फिल्म की शुटिंग होती थी मोदी जी वहां फार फिल्म की शुटिंग शिन शुट हुआ था लेकिन आतंगबाद बढ़ने के बाद यहां फिल्म वालों का आना बंद हो गया पिछले दस वरसों की महनत के बाद अब यह हालत भी बदलते नजर आ रहे हैं यहां देश ही नहीं दुनिया भर से फिल्म वाले शुटिंग करने आएं हम ऐसी व्यवस्ता बना रहे हैं इसके लिए नई फिल्म पॉलिसी भी बनाई गई है मेरा जम्मू कश्मीर अब फिर फिल्मों में चाहेगा दुनिया में चाहेगा मुझे खुशी है कि अब यहां होटल, रेष्टरा, धाबे सभी गुलजार रहने लगे हैं लाखो लाख तुरीस हर साल आ रहे हैं मुझे लोग बताते हैं कि यहां बद्रवा में बड़े बड़े होटल बनने लगे हैं मेरे भाई और बहनों यहां तुरीजम का और विस्तार हो आप लोगों के लिए आना जाना भी और आसान हो इसके लिए केंद्र की भाजपा सरकार यहां कनेक्टिवीटी को भी मजबूत कर रही है चेनानी नासरी टनेल हो बनिहाल काजी गुन टनेल हो नए पूल नए फ्लाइ ओवर इस खेत्र की पहचान बन रहे हैं आप याद करिए पहले जम्मू से रामबन और बनिहाल जाने में 6-6 आठार गंटे लग जाते थे अब लोग बताते हैं कि जम्मू से बनिहाल 3 गंटे में और जम्मू से स्रीनगर 5-6 गंटे में पहुँच जाते हम जम्मू कश्मीर के अंच्विये हिस्सों को भी रेल से जोट रहें जिला रामबन डोडा कितवाट और कश्मीर गाटी के लोग भी सीधे दिल्ली तक रेल से पहुँच सके हम आपका ये सपना पूरा करके रहेंगे बहुत जल्द ही दिल्ली से रामबन होते हुए ट्रेन स्रीनगर तक जाने वाली है रेलिवे लाइन का काम पूरा हो गया है स्टेशन बन कर तयार है और ट्रायल भी शुरू हो गया है बहुत जल्द ही ये हिस्सा भी रेलिवे द्वारा पूरे देश से जुड़ जाएगा साथियों यहाँ गरीब से गरीब परिवार को बहतर सिक्षा मिले बहतर इलाज मिले ये हमारा संकल्प है जम्मु कश्मीर देश का वो राज्य है जहां हर परिवार को पांच लाख रुपे तक का मुप्त इलाज मिलता है अब जम्मु कश्मीर भाजपा ने हर गरीब परिवार को साथ लाख रुपे तक मुप्त इलाज देने का एलान किया है साथियों महिलाओं के जीवन से परेशानी कम से कम हो ये भी भाजपा की प्रात्विक्ता है बीते वर्षों में जम्मु कश्मिर के दूर सुदूर के गाउं तक भी नल से जल पहुँचा है बिजली पहुँची है मोबाइल के टावर पहुँचे है इससे भी माताओ बहनों का जीवन आसान हुआ है जम्मु कश्मिर भाजपा ने परिवार की सबसे बड़ी महिला उसके खाते में हर साल अठारा हजार रुपिय जमा करने की भी गोशणा की है ये पैसा हर परिवार को अपनी आबद्री बढ़ाने के लिए नए साधन नए समाधान देगा साथियों यहां इक शेत्र को परपल रिवाल्यूशन यानि बैंगनी करांती के लिए जाना जाता है लेवेंडर की खेती ने यहां छोटे किसानों का जीवन बदल दिया है भाजपा सरकार छोटे किसानों के हीतों के साथ खड़ी है अभी तक जम्मु कश्मीर के किसानों को पी एम सम्मान निदी के छे हजार रुपया मिलते रहे हैं अब यहां भाजपा की टीम ने इसको दस अजार रुपय करने का एलान किया है साथियों जम्मु कश्मीर में रहने वाला कोई भी व्यक्ती चाए वो किसी भी मजहम का हो किसी भी आत्स्था से जुड़ा हो किसी भी वर्ग का हो भाजपा की प्रात्विक्ता है आपके हर अधिकार की रक्षा की गारंटी मोदी ने दी है जम्मु कश्मीर को पूर्ण राज्य का दर्जा देने का काम भी भाजपार सरकार ही करेगी लेकिन आपको ऐसे लोगों से सावदान रहना है जो अपने स्वार्थ के लिए आपका अधिकार छिन्दे रहे है आपने देखा है आज का लिए लोग संविधान को अपनी जेब में रखते हैं संविधान की किताब कोई सम्मान नहीं जेब में रख दो और ये दिखावा क्यों कर रहे हैं अपने काले कारणामों को छिपाने के लिए कर रहे हैं हकिकत क्या है ये जम्मू कश्वीर का बच्चा बच्चा जानता है इन लोगों ने बाबा सहाब के बनाए संविधान की आत्मा को नोच दिया था वरना क्या कारण था कि हमारे जम्मू कश्वीर में दो संविधान चलते थे क्यों जम्मू कश्वीर के लोगों को वो हक नहीं मिलता था जो बाकी देश में मिलता था यहां मारे पहाड़ी भाई भाएन मैं देख रहा हूँ यहां यहां क्या कारण है कि इतने साल तक उनको आरक्षण नहीं मिला जम्मू कश्वीर में यह S.C.S.T.O.V.C. का नाम तक नहीं लेते थे इतनी पीडिया गुजरने के बाद उनको भाजपा ने आ करके भाजपा सरकार ने आरश्ण दिया आज ऐसे अनेक साती है जिनको पहली बार बोट डालने का हक मिला है भारक का समिधान हर किजी को वोट का अधिकार देता है यह समिधान को जेब में लेकर गए घुमने वालों ने 75 साल तक आप मैंसे कुछ लोगों को वोट देने का अधिकार जीन लिया था हाथ को मैं जम्मू कश्मीर की सभी माता हो बेहनों से भी कहूंगा इन्होंने इतने दसफ़क तक आपको भी दोखा ही दिया है इन्होंने ऐसे कानून मणाए कि आपको अपनी ही जमीन पर बेगाना कर दिया गया है मैं सभी मुस्लिम बेहनों बेटियों को भी एक बात या दिलाना चाहता हूँ जब हमने तीन तलाग को खत्व करने का कानून मणाया तो कॉंग्रेट्स नेशनल कॉंफरेंस और पीड़ेपी ने ही इसका विरोध किया था यह आपके हिमायत ही नहीं है यह सिर्फ अपने खांदान का ही सोचते है शाथ्यों नमस्कार दोस्तों बीस्या नीज में आपका स्वाकत है मैं हूँ आपका होश्ट और दोस्त लजेश शास्त्रियों उमीद है आपको यह हमारे वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप इसको शेर कीजिए और लाइक कीजिए और साथ-साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए जी हाँ ऐसे ही नए वीडियो के साथ फिर आपके साथ हाजिर होंगे तब तक के लिए आपसे अलविदा लेते हैं भारत माता की जय बंदे मातरम जय हिन दोस्तों झाल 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 झाल